अगर पंजाब के लोगों के आपसी भाईचारे, पंजाब के लोगों की अमन शान्ती और पंजाब के लोगों की आपस में प्यार पर कोई बुरी नज़र डाले, तो पंजाबी किसी भी हालत में ये बरदाश्ट नहीं कर दे। इतिहास गवा है, जिसने भी पंजाब के शोशल भाईचारक सांज को, जिसने भी पंजाब की अमन शान्ती को तोड़नी की रत्ती भर भी कोशिश की, तो पंजाबी नहीं उसका मूँ तोड़मा जवाब दिया। आज मैं आपके सामने बैठा हूँ, पिछले दिनों कुछ तत्व ऐसे थे जो विदेशी ताक्तों के हाथ चड़कर पंजाब में महौल खराब करने की बातें कर रहे थे, नफर्त वरी, स्पीच दे रहे थे, कुछ ऐसे कनून के खिलाब बोल रहे थे, तो उन पर कारवाई की गई है, और उस कारवाई के दुरान वो सब लोग पकड़े गए हैं, और उनको सक्स सक्स सजादी जाएगी, क्योंकि आम आदमी पार्टी एक कट्टर देशवक्त और इमानधार पार्टी है, पंजाब का अमन चैन और देश की तरक्की हमारी प्राथमिकता है, और कोई भी ऐसी ताकत जो देश के खिलाफ पंजाब में पनप्रयू उसको हम बक्षेंगे नहीं, क्योंकि लोगों ने बारी बहुमत देकर हम बहुत बड़ी जिम्मेदारी दी है, दूसरों के बेटों को ये कहना के आईए, हम ये करेंगे, हम ये गैर करोनी काम करेंगे, आप हमा लोगों के फोन आए, बहुत पेरेंट्स के फोन आए, माता पिता के फोन आए, कि जी आपने बहुत अच्छा किया, पंजाम में अमन और शांती रहनी चाहिए, इस मामले में हम आपका साथ देंगे, क्योंकि हमें डर था कि शायद हमारे बच्चे वो गलत बुरी संगत में नपड़ जायें, जबके सरकार वो आई है जो बच्चों को पढ़ाने की, स्कूल ओफ एमिनेंस की, बच्चों को तरक्की और रोजगार दलबाने की बाते कर रहे है, तो हमारे लिए प्रातमिक्ता किताबे हैं, हमारे लिए प्रातमिक्ता लैपटॉप और कंप्यूटर है हमारे लिए प्रात्मिक्ता कोई गैर समाजिक हथ्यार नहीं है तो मैं तीन क्रोड पंजाबियों का धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने इस सप्रेशन के दुरान बहुत साथ दिया पंजाब में कहीं से भी कोई अप्रिय घटना जा कोई पत्थर जा कंकर चलने की घटना की र मेरा भी होसला बड़ा है कि लोग जो है वो शांती चाहते हैं लोग तरक्की चाहते हैं और हमारी सरकार जो है नफरत की राजनिती नहीं करते हैं हम तो तरक्की की राजनिती करते हैं हम सुकूलों की बात करते हैं अस्पतालों की बात करते हैं बिजली की बात करते हैं 100% secular party है हम लोग किसी धर्म के नाम पर जाती के नाम पर जा नफरत के नाम पर कभी भी राजनीती नहीं करते और पंजाब की शांती और पंजाब की अमन के लिए हम सक्त सक्त कारवई करेंगे जो लोग बुरी कंपनी में बुरी संगत में फसके पंजाब का कुछ बुरा सोचन का यह आपकी गलत फैमी होगी तो मैं एक वार फिर पूरी दुनिया में रहते पंजाबियों को भी आशवाशन दिलवाता हूं कि मेरा खून का कत्रा कत्रा मेरे दिल की एक एक धड़कन मेरा एक एक सांस पंजाब के लिए धड़कता है हाजिर है पंजाब के लिए मेरे सूबा था और नंबर वन सूबा बनाएंगे और पंजाब से लीड देश लेता था और लेता रहेगा आज भी हमारे हजारों जवान जो हैं वो देश की इजादी को कैम रखने के लिए सरहदों पर अपना सीना तान के खड़े हैं इस बात कामेगरव है तो पंजाब की शांती को पंजाब के पीस को पंजाब की हर्मनी को अगर कोई टच भी करेगा अगर कोई बगारनी की सोचेगा भी तो सक्त से सक्त कारवाई होगी यह हमारा वादा है और इसी लिए आपने हमें जुम्यदारी दी है उस जुम्यदारी के अधार पर ही मैं कह रहा हूं कि पंजाब क की सुरक्षा का दायत उठाएगी और आपके बच्चों को पढ़ाएगी बज़र्गों को अच्छा इलाज देंगे और तरक्की के नए-नए जो है मौके पंजाब में पैदा होंगे और पंजाब नंबर वन सुबा बनेगा और देश हमारा अगर पंजाब नंबर वन सुबा बनेगा तो देश पूरी दुनिया में नंबर वन देश बनेगा इनकलाब जिंदा बाद जैए